खिरक्यों कुट्टे इस ब्रिश से कूट कर अपनी जान दे देते हैं वैसे तो पिर्थभी पर बहुत अंसुलजे पहलू हैं जो हमें सोचने पर मजबूर कर देते हैं कि ऐसा क्यों हैं सवाल तो बहुत है पर इनका कोई जवाब नहीं ऐसे ही अंसुलजे पहलू मसे एक है के लिए अपनी योर आकरशित करता है साथ के दसक से आज तक 600 कुट्टे यहां से कूद आत्म हत्या कर चुके हैं ऐसा कहा जाता है इस ब्रिश से कुट्टे बिना किसी कारण के यहां से कूद जाते हैं और 50 फिट की उचाई से गिरने पर उनकी मौत हो जाती है कुछ घटन से कूद कर अपनी जान दे देता है लगातार कुट्टों के आत्म हत्या करने से ब्रिज पर चेतावनी भरा बोड भी लगवाया गया 1950 से 1968 के दसक में पहली बार कुट्टों के आत्म हत्या को लेकर यह लोगों की चर्चा का केंद्र बना ओवर टाउन ब्रिज को 1869 में नियुद करने से पर बीज को बनवाया था हैरानी की बात यह है कि यतने बी खुट्टे ने आत्म हत्या की है वह सभी रहया сам Hausin दे और सभी कुटों ने प्रिज की एक सो स्पोर्ट से च्छलांग लगाई है आखिर ऐसा क्या रहस है इस पत्थर से बने बिरिज में जो उन कुटों को जान देने पर मजबूर कर देती है आज तक यह रहस से ही बना हुआ है एक रिपोर्ट के मुताबिक 1954 में केविन्स रो नाम के एक ब्यक्त ने उसी जगह से अपने बेटे को नीचे फेक दिया और बताया कि वो बच्चा एंटी क्रोस है और कुछ महीनों बाद उस इनसान ने भी वहां से कूट कर आत्मात्या कर ली यहां के अस्थानी लोगों का कहना है कि हो सकता है इसके पीछे उस आउरत की आत्मा है जो वहां सो साल से भटक रही है वहां के बालवन्स बताते हैं दो साल पहले की बात है जब मैं वहां खड़ा था और अचानक किसी ने तेज धका दिया मुझे किसी की उंगली महसूस हुई कुटो की तरह मुझे भी किसी ने कोई बार बार नीचे धकेलने की कोशिस कर रहा था अगर बिज्ञानिक कारणों को माने तो ब्रिज के नीचे मौझूद उदबिलाओ यानी बीवर की महक कुटो को अपनी तरफ आकरशित करता है और ये कूद जाते हैं तीन साल की केसी जो उन कुटो में से है जो कूदने के बाद भी सही सलामत बची और वो अपने मालकिन एले सौन के बेटे थाॉमस के साथ टहल रही थी तब ही अचानक पचास फिट के बिरिज से बिना किसी कारण वहां से कूद गई आज भी ओवर टाउन बिरिज अपने साथ बहुत से राज लिए छुपा है वो कहते हैं ना दमिश्टरी नेवर इंड अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर कीजिएगा और ऐसे ही मिस्टिरियस ठेक्ट के लिए सस्क्राइब करना ना भूले